ओम श्री परमात्मने नमः। हरे कृष्णा। Mohini Ekadashi का व्रत और उसकी कथा। सूर्य पुराण में वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली Mohini Ekadashi की महिमा का वर्णन। महाराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण को पूछा कि हे जनार्दन, वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली Ekadashi का क्या नाम है और इस व्रत का पालन कैसे करें, इसे करने से क्या पुण्य प्राप्त होता है, कृपया आप विस्तार से बतलाइए। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे धर्मपुत्र, ध्यान से सुनिए, जो कथा वशिष्ठ मुनि ने प्रभु श्री रामचंद्र जी को सुनाई थी, मैं वही आपसे कहता हूँ। पूर्व काल में प्रभु श्री रामचंद्र वशिष्ठ महाराज को पूछने लगे कि हे आदरणीय ऋषिवर, सीता जी के विरह से मैं अत्यंत निराश हूँ। कृपया आप हमें ऐसा व्रत बतलाइए जिसके प्रभाव से सब पापों से और दुखों से मुक्ति मिल जाए। तो प्रभु श्री रामचंद्र जी के आध्यात्मिक गुरु वशिष्ठ जी ने कहा कि प्रिय राम, आप बहुत बुद्धिमान हैं। आपके पवित्र नाम से ही सभी प्राणियों के दुख दूर होते हैं, उनका जीवन मंगलमय होता है। फिर भी सभी जीवों के उद्धार के लिए पूछा गया पूछा गया यह प्रश्न प्रशंसनीय है। अब मैं आपको इस व्रत की विस्तार पूर्वक कथा कहता हूँ। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में Mohini Ekadashi आती है, वो बहुत ही मंगलकारक है। इस व्रत के पालन से व्यक्ति संसार के दुखों से, अनेक पापों से तथा भौतिक भ्रम से मुक्त होता है। प्राचीन काल में सरस्वती नदी के किनारे रम्य भद्रावती नामक राज्य था। धृतिमान नामक राजा वहाँ राज्य करता था। चंद्रवंश में जन्मा यह राजा सहिष्णु और सत्यवादी था। उसी शहर में धनपाल नामक एक वैश्य था जो बहुत ही पुण्यवान वैष्णव था। जनहित हेतु उस भक्त धनपाल ने नगर में अनेक धर्मशालाएं, रुग्णालय, बड़े मार्ग, पाठशाला, बाजार और भगवान विष्णु के मंदिरों की स्थापना की थी। पीने के लिए पानी, कुएं में शुद्ध जल का ताला, तालाब तथा अन्न छन्न पूरे नगर में बनाए थे। इस प्रकार जन कल्याण के लिए अपने धन का उपयोग योग्य तरीके से करते हुए अपना नाम धनपाल सचमुच उसने सार्थक किया। सबका हित चिंतन करने वाला, सबके ऊपर प्रेम रखने वाला इस वैष्णव के पांच पुत्र थे।
समन, द्युतिमन, मेधवी, सुकीर्ति और धृष्ट बुद्धि, ये उनके नाम थे। इन सभी में धृष्ट बुद्धि बहुत पापी और दुराचारी था। दुष्ट व्यक्तियों का संग, व्यभिचारी स्त्रियों का संग, निष्पाप पशु की हत्या, मांस मदिरा पान करना, इन सब पाप कृत्यों से वह अत्यंत पापी और दुराचारी बना हुआ था। अपने परिवार के लिए वो एक कलंक था। देवता, ब्राह्मण, बुजुर्ग तथा अतिथियों को कभी आदर नहीं देता, सदा पाप करने में रत रहता था। एक दिन मार्ग पर वैश्या के कंधे पर हाथ रखकर जाते हुए उसे उसके पिता धनपाल ने देखा और उन्हें बहुत दुख हुआ। उसी दिन उन्होंने धृष्ट बुद्धि को घर से बाहर निकाल दिया। इसलिए धृष्ट बुद्धि अपने माता पिता, भाई, रिश्तेदार और वैश्य समाज से अलग हुआ और हरेक के तिरस्कार का विषय बना। पिता के निकालने से धृष्ट बुद्धि घर से बाहर जाकर ज्यादा पाप कृत्यों में व्यस्त हो, हो गया। खुद के वस्त्र और धन बेचकर जो भी मिला वो सभी उसने पाप कृत्यों में लगा दिया। अंत में जब धन खत्म हुआ तो, तो निर्धनता के कारण उसकी हालत भिखारियों जैसी हो गई। अन्न न मिलने से उसका शरीर कमजोर हो गया। उसके सभी धूर्त मित्रों ने बहाने बनाकर उसका त्याग कर दिया। धृष्ट बुद्धि को अतिशय चिंता हो रही थी। भूख से वह व्याकुल हो रहा था। अब मुझे क्या करना चाहिए, ऐसा वह सोच रहा था। अन्न और धन कहाँ से प्राप्त होगा, इन प्रश्नों को सोचकर वह अशांत हो रहा था। आखिर उसने चोरी करने का निश्चय किया और शुरुआत भी की। बहुत बार राजा के सिपाही उसे पकड़ने के बाद भी उसके पिता का मान और बड़प्पन देखकर छोड़ देते थे। फिर भी उसने चोरी करना बंद नहीं किया। एक बार विशेष चोरी करते समय वह पकड़ा गया। तब राजा ने उसे कहा कि हे मूर्ख, आज तुम इस राज्य में नहीं रह सकते क्योंकि तुम महापापी हो। मैं तुम्हें अभी छोड़ रहा हूँ, तुरंत इस राज्य के बाहर चले जाओ। तुम्हें जाना है तो तुम जा सकते हो। फिर से सजा मिलने के भय से धृष्ट बुद्धि राज्य के बाहर गहन वन में चला गया। अविवेक के कारण निष्पाप प्राणियों की हत्या करके उनका कच्चा मांस वह खाने लगा। किसी शिकारी की भांति हाथ में धनुष लेकर वह वन में पाप कृत्य करते भटकने लगा। धृष्ट बुद्धि हर समय दुखी और चिंतित रहता, परंतु एक दिन उसके पिछले जन्म के पुण्य कर्म के प्रभाव से वह एक ऋषि के आश्रम में पहुंच गया। उस आश्रम में कौंडीय नामक बड़े तपस्वी ऋषि रहते थे। वैशाख मास था। कौंडिन्य मुनि गंगा स्नान से लौट रहे थे। दुखों से परेशान धृष्ट बुद्धि ने अनजाने में ऋषि के वस्त्र से टपकते जल को स्पर्श किया और आश्चर्यम वह अपने सभी पापों से मुक्त हो गया। उसी समय उसने ऋषिवत ऋषि को दंडवत प्रणाम करके विनम्रता से पूछा कि हे ऋषिवर, मैं बहुत पापी व्यक्ति हूँ। ऐसा कोई सा भी पाप नहीं है जो मैंने न किया हो। कृपया ऐसा व्रत बतलाइए जिसके प्रभाव से मैं सभी पापों से मुक्त हो जाऊं। अपर्याद पाप कृत्यों के कारण मैं अपने कुटुंब से, मित्रों से, समाज से दूर हो गया हूँ। साथ ही मैं मानसिक दुख की खाई में गिर रहा हूँ। यह सब सुनते ही पर, पर दुखी परम पर दुख दुखी होने वाले कौंडिन्य ऋषि ने कहा कि सुनो, मेरु पर्वत से जो अधिक प्रचंड पापों की राशि को नष्ट करने वाले व्रत के बारे में मैं तुम्हें कहता हूँ, उस व्रत के पालन से कुछ ही क्षणों में तुम्हारे पापों का नाश हो जाएगा। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी का पालन करते ही तुम सभी पापों से मुक्त हो जाओगे। ऋषि के आदेश से धृष्ट बुद्धि ने इस व्रत का कठोर पालन किया। हे राजन, इस व्रत के पालन से वह सभी पापों से मुक्त होकर दिव्य शरीर प्राप्त करके गरुड़ पर सवार होकर विष्णु लोक चला गया। हे रामचंद्र, इस व्रत से सभी पापों से भ्रम से व्यक्ति मुक्त होता है। इस व्रत से प्राप्त होने वाला फल तीर्थ में स्नान करने से अथवा यज्ञ करने से प्राप्त होने वाले से भी श्रेष्ठ है। ओम हरे कृष्णा। श्री कृष्ण अर्पणम अस्तु।